आज का जो ये वीडियो है ये दो ऐसी डॉग बीड पे है जो अपने ओनर के लिए बहुत ही ज्यादा प्रोटेक्टिव है बहुत ही ज्यादा लोयल है अपने ओनर के पास किसी भी खत्रे को भटकने नहीं देते वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कुश्चन यहां पता है यहां पता है तो नेक्स्ट वीडियो में जरूर बात करेंगे दो डॉग बीड एक है पिट बुल और दूसरा है जर्मन सेफर्ड जर्मन सेफर्ड वर्सेज पिट बूल हम कंपेर करते हैं आपके लिए कौन सा ज्यादा बैस्ट रहेगा तो जैसे कि हमने पहल जुन्द में रखने के लिए उनको शेफ्टी देने के लिए यह यूज में आता था वहां पर यह काम करते थे पिट बुल जो डॉग बिड है वह फाइटिंग के लिए बनाये पहले के टाइम में बुल बेटिंग बियर बेटिंग जैसे गेम होते थे एक बड़े अखारे क इसने के आनदर भालू को छोड़ दिया जाता है और छोड़ दिया जाता था फिर पिट बुल छोड़ दिया तए थे तो लड़ते रहते थे सुष्टी सब्चाइब दोनों डोग वर्किंग लाइन के है एक डोग है जो गार्ड डोग के अंदर सबसे बैच माना जाता है पैमली प्लस गार्ड डोग जर्मन शेफर्ड दूसरा है जो थोड़ी जो उसकी रेपुटिशन है वो बहुत ही खराब है ठीक है और क्योंकि एक तो आप देखो पूरे वर्ड में जितनी भी कंट्री है उनमें इत्तालिस देशों में पिटबुल बैन है वर्ड की जो मोस्ट डेंजरस डॉक ब्रीड की बात करें हम तो पिटबुल का नाम आता ही आता है फर्ट शेकिंड नंबर पे चलता ही रहता है पिटबुल तो काफी ज्यादा डेंजर्स है नो डाउट पर डिपेंड करता है आप ट्रेंड कैसे करते हैं हम जब जर्मन शेफर्ड लेने जाते हैं तो बिना कुछ सोचे समझे जर्मन शेफर्ड को ले लेते हैं ठीक है हमें मालूम है कि हमारी फैमली को बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट करेगा बच्चों के साथ क कीरिंग तरीके से रेगा घर में बुजूरग हैं उनको भी ज़्यादा प्रिशान नहीं करता है और बहुत ही ज़्यादा लोयल है लेकिन जब जर्मन शेफर्ड इंडिया में आया था तो यकिन वानिए जिस तरीके से आच पिटमुल पूरे इंडिया में बदनाम है इसी तरिकी से जर्मन से फट भी बतनाम था ज़्यादीट अले लोगों तो इसका नाम नहीं वालूम यह जब यह में शेफट इंडिया में आये था तो आर्मी के नाम से इसको जानते थे अर्मी और सिंट कौने काम कर्द भाक कि इन्ट्रेस काम या रहा कि लोगों है इसलिए जब पिटबुल लेटेस्ट आये तो लोगों को नोलेज नहीं थी कि किस तरीके से डॉब को कंट्रोल कर रहे हैं उस समय जब पिटबुल आया उस समय तीन सबसे बेस्ट गार्ड लोग चल रहे थे जो पूरे वर्ल्ड के इंडिया के अंदर रॉट विलर डॉबर और जर्मन शेफड तो जब जर्मन शेफड तो वह बदनाम था फिर डॉबर मैं आया तो डॉबर मैं भी काफी बदनाम रहा कि एग्रेशिव है खा जाता है मालिक को मार देता है फिर रॉट विलर के बारे में भी ऐसी मिस्थ थे ठीक है लेकिन आज लोग रॉट विलर जादा सोचते नहीं है ले ले लेते हैं उनको मालूम है कंट्रोल हो जाएंगे यह बहुत अच्छे ट्रेनेवल डोग है पुलिस डोग है आर्मी में काम करते हैं ठीक है लेकिन पिटबूल का दुरभाग्य यह है कि वह केवल और केवल यूएस की जो आर्मी है वही काम करत इंडियन आर्मी में भी नहीं है इसलिए पिटबूल को कैसे कंट्रोल करना है यह लोगों को समझ में नहीं आया अगर हम बच्चों से बात करते हैं यह हमारे गर में छोटे बच्चे है तो जर्मन शेफर काफी अच्छे से रहेगा काफी केरिंग तरीके से रहेगा बहुत पिटबूल की एनरजी लेवल बहुत ज्यादा होता है इसलिए छोटे बच्चों के साथ रखने से पहले पिटबूल को अच्छे से ट्रेंड करना पड़ता है बहुत ही अच्छे से फिर दूसरी बात आ जाती है जो पिटबूल है उसमें भी जैसे एपी बीटी जो है अमे पिटबूल को लियां और आप शोचों कि मैं इसको ट्रेंड कर दूँगा तो यह कंट्रोल में रहेगा नहीं रहेगा रहेगा माशलों दो दिन चार दिन के लिए आप आउट जो आपका शहर उस चले जाते हो तो पिर बाद में पीछे घर में बच्चों के लिए आपके प बड़ा घर है तो क्या होता है यह पूरे पूरे दिन खेल कूद करके अपनी एनर्जी चैनलाइज कर लेगा एग्रेशन नहीं उसका ज्यादा बढ़ेगा छोटे गरों में बंदे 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 वो ज्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं ज्यादा फिर इरिटेर हो जाते फिर वो एग्रेशिव हो जाते अब एक टाइम आप मान लो कि आप 10-15 दिन के लिए भार चले गए शेहर से तो आपके पीछे भी कोई परसन मोजूद होना चीए जो पिटबूल को कंट्रोल कर सके ठीक है जो भार घुमा के ला सके छोटे बच्चों के हाथ में पिटबूल प्रोटेक्ट करेंगा बेवजय किसी पर अटैक नहीं करेगा यदि आपने जर्मन शेफट को अच्छे से ट्रेंड किया है तो अब बात करते हैं हैल्थ इसूज तो पिट बूल में कोई health issues नहीं आते कोई problem नहीं आती सबसे लो maintenance जो guard डोग है या fighting डोग है वो पिट बूल है एक Belgian Malanoise और एक पिट बूल यह दोनों ऐसे डोग है जिनका कोई maintenance नहीं होता यकीन मानिये क्योंकि एक तो इनका कोट बहुत सोट होता है फिर खाली इनको मल्टी विटामिन केलशियम की नीड होती है क्योंकि ये वर्किंग लाइन के डोग है उसके लावा ये डाइट भी कुछ एक्स्ट्रा नहीं मागते कि कोई एक्सपेंसिव डाइट देनी पड़े ठीक है तो उस therapies में भी आपका पहुत ज्यादा benefit हो जाता है दूसी तफ जर्मन ठैफड़ जर्मन को और लो मेंटनेंस डोग भी नहीं बोलेंगी तो क्योंकी पहले के समयमें जब जर्मन शेफड इंडिया मेंडिया में आए थे उस्यस समयमें इनका जजाधा मेंटनेंश नहीं था यह ब लेशिया और एलबोर जैसी बिमारिया आ जाती है ठीक है फिर वो गर्मियों में खाना बंद कर देते हैं तो वहां भी बहुत ज्यादा प्रोब्लम आ जाती है बड़े बाल जो लोग कोट का जर्मन से फड़ ले रहे हैं उसके बड़े बाल होने के कारण उसको मल्टि वेटा में आता है थोड़ा बोर तो आप यह भी जरूर चेक कीजिए कि आप कितना पैसा इंवेस्ट कर सकते हो डोग के उपर मंतली उस हिसाब से ही आपको डोग लेना है कि फाइटिंग डोग पिटबूल होने के कारण मैं रेकमेंड करूंगा यदि आपको एक्स्पीरेंस नहीं दूसरी तरफ जर्मन शेफर है वो अगर आपको प्रोटेक्शन के लिए लेना है गार के लिए लेना है तो नो डाउट आप ले सकते हो लेकिन इस चीज का द्यान रखना आपके घर में किसी मेंबर्स को डोग के जो हेर है उससे ऐलरजी ना हो तो कुछ लोग होते हैं जिन पर रखा एक्स्पिरियंस लिया उसके बाद आप रॉट विलर या डॉबर मैंट पर शिफ्ट होई है उसके बाद फिर मर्जी चाहें आप जो डोग ले सकते हों चाहें आप पिटबूल लो डोग और जैंटेन लो लो कुछ भी लो अभी भी कोई डाउट है तो कोई कन्फ जाना है तो आप मुझसे पूछ सकते हों बने रही है इस वीडियों पर जादा जादा इस वीडियों को शेयर कीजिए